जय हिंद मेरे प्यारे साथियों। दोस्तों, भारतीय डाक विभाग की तरफ से एक और बहुत बड़ी खुशखबरी सामने निकल करके आ रही है दोस्तों। जो gds में स्पेशल ड्राइव के अंतर्गत में भर्ती आई थी 12,828 सीटों पे, उसका सातवां मेरिट सूची का इंतजार काफ़ी सारे बच्चे लंबे समय से कर रहे थे। तो फाइनली इसका सातवां मेरिट लिस्ट जो है वो जारी कर दिया गया है। तो कहीं ना कहीं आपके लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है दोस्तों, और बच्चों का इंतजार जो है वो खत्म हो गया है। देखिए, टोटल सिलेक्टेड कैंडिडेट की अगर मैं बात करूंगा ना, तो टोटल ग्यारह सौ तेरह बच्चों का इस बार इस सातवीं मेरिट सूची में नाम आया है, ये जान के चलिए। कट ऑफ की अगर मैं बात करूंगा तो कोई कोई स्टेट तो ऐसा है जहां पे कट ऑफ जो है अट्ठावन परसेंट, बासठ परसेंट, अड़सठ परसेंट, पैंसठ परसेंट में भी बच्चों का सिलेक्शन हुआ है दोस्तों। वो कौन सा स्टेट है वो मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि जिस भी कैंडिडेट का इस सातवीं मेरिट लिस्ट में नाम आ गया है ना, उसको मैं बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूं, हार्दिक शुभकामनाएं देना चाहता हूं। आप सभी लोग अपनी लाइफ में खूब आगे बढ़िए और खूब तरक्की कीजिए। और जिन भी बच्चों का सातवीं मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आया है तो उनके लिए मैं कहना चाहूँगा कि आपको भी हताश निराश नहीं होना है, ठीक है ना। आपके अगर परसेंटेज थोड़े से कम है तो आप अदर गवर्नमेंट वैकेंसीज की तरफ जाइए। स्वास्थ्य विभाग में अभी भर्ती आई है, जिस पर कि मैंने अभी दो दिन पहले वीडियो बनाया था, उस वीडियो को जाकर के देखिए। उसमें दसवीं पास ऑल इंडिया के मेल और फीमेल कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, जिसका कि ऑनलाइन आवेदन भी अभी चल रहा है। उन सब वैकेंसीज में आप लोग ट्राई करते रहिए। आइए सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं दोस्तों कि देखिए, जो सातवीं मेरिट सूची जारी हुई है ना, उसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का जो लास्ट डेट है वो कब तक चलेगा। तो जिन भी बच्चों का सातवीं सूची में नाम आ गया है वो ध्यान से देखिएगा, उनका जो सातवीं लिस्ट का जो फर्स्ट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वो चलेगा 27 नवंबर 2023 तक, ठीक है ना। 27 नवंबर 2023 से पहले पहले आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवा लेना है। हालांकि पाँच दिन का एक्स्ट्रा समय और दिया जाएगा, लेकिन उन पाँच दिनों का आप लोग को वेट नहीं करना है। और सबसे बड़ी बात यह है कि मूल दस्तावेज आपको क्या क्या लेकर के जाना पड़ेगा फर्स्ट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में, वो देख लीजिए। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि किस स्टेट में कितना कट ऑफ गया है और कितने बच्चे सिलेक्ट हुए हैं। तो सबसे पहले मैं आपको मूल दस्तावेज के बारे में बता दे रहा हूं फर्स्ट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का। तो नंबर वन की अगर बात करेंगे तो टेंथ का मार्कशीट और सर्टिफिकेट लेकर के आपको जाना है दोस्तों। उसके अलावा कास्ट सर्टिफिकेट लेकर के जाना है, निवास प्रमाण पत्र जिसे कि रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट बोलते हैं वो लेकर के आपको जाना है, डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट होगा आपके पास वो आप लोग लेकर के जाइएगा। उसके अलावा अप्लीकेशन फॉर्म का प्रिंट, अप्लीकेशन फॉर्म का मतलब ये है कि जब आप फॉर्म फिल किए होंगे तो साइबर कैफे वाले आपको एक अप्लीकेशन प्रिंट दिए होंगे, ठीक है ना, जिसपे कि आप अपना सारा इन्फॉर्मेशन जो है फिल किए होंगे, सारा डाटा फिल किए होंगे। तो उस अप्लीकेशन फॉर्म को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पे आपको लेकर के जाना है। उसके अलावा मेडिकल सर्टिफिकेट बनवा लीजिए, अगर नहीं बना है तो सिटी हॉस्पिटल से बनता है, वहां से जाकर के एक से दो दिन में आसानी से बन जाएगा, ठीक है। उसके अलावा आधार कार्ड, पैन कार्ड और पासपोर्ट साइज फोटो आपको लेकर के जाना है। और जितना भी मूल दस्तावेज मैंने आपको बताया है ना दोस्तों, इसका आपको बेसिकली जो है फोटोकॉपी, दो फोटोकॉपी।
और ओरिजिनल भी रख लीजिएगा, ठीक है ना, क्योंकि वहाँ पे फोटो कॉपी ले लिया जाता है और ओरिजिनल कॉपी जो है आपके पास दे दिया जाता है, ठीक है। यहाँ तक का तो ठीक है। आइए अब मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि कट ऑफ जो है वो किस स्टेट में कितना गया है। अट्ठावन परसेंट, पैंसठ परसेंट, बासठ परसेंट, अड़सठ परसेंट, बहत्तर परसेंट में बच्चों का सिलेक्शन हुआ है दोस्तों, और उस स्टेट का नाम है नॉर्थ ईस्ट। जी हाँ दोस्तों, नॉर्थ ईस्ट हो गया, उसके अलावा असम हो गया, उड़ीसा हो गया, ये सभी ऐसे स्टेट है ना जहां पर कट ऑफ जो है वो बहुत ज़्यादा कम गया है। मैं शुरुआत से कहते आ रहा था, काफ़ी सारे बच्चे जब पूछते थे ना मुझसे कि सर ये बताइए कि मैं कहां से अप्लाई करूं जिससे कि मेरा सिलेक्शन होने का चांस ज़्यादा रहे, तो मैं रिकमेंड करता था कि आप नॉर्थ ईस्ट से अप्लाई कीजिए, क्योंकि वहाँ पे कट ऑफ काफ़ी कम जाता है। उसके अलावा उड़ीसा, असम के भी कट ऑफ जो है वो काफ़ी कम जाता है, और सेम देखिए वैसा ही देखने को मिल रहा है। स्टेट वाइज सिलेक्टेड कैंडिडेट की अगर मैं बात करूंगा दोस्तों, तो आंध्र प्रदेश की अगर मैं बात करूंगा तो मात्र 16 बच्चों का सिलेक्शन हुआ है। और देखिए कोई कोई स्टेट ऐसा है ना जहां का कट ऑफ काफ़ी हाई गया है, सातवां मेरिट सूची है, लेकिन उसके बावजूद भी 99%, 100%, 95%, 96% इस प्रकार से भी कट ऑफ गया है। वो कौन से स्टेट है उसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। तो आंध्र प्रदेश का कट ऑफ सबसे ज़्यादा गया है, जो लोएस्ट कट ऑफ है ना वो 100% है, मात्र 16 बच्चों का सिलेक्शन हुआ है और 16 के 16 बच्चों का सिलेक्शन 100% पे हुआ है। सोच के चलिए कि कितना ज़्यादा हाई कट ऑफ गया है आंध्र प्रदेश में। उसके अलावा असम सर्कल की बात करेंगे दोस्तों तो 41 बच्चों का सिलेक्शन हुआ है यहाँ से, और सबसे लोएस्ट कट ऑफ की अगर मैं बात करूंगा तो 72.8% गया है। याद रखिए मैं सबसे लोएस्ट कट ऑफ की बात कर रहा हूं, आप लोग मैसेज ये मत करने लग जाइएगा कमेंट में कि सर असम में तो कट ऑफ जो है ज़्यादा गया है या फिर उड़ीसा का कट ऑफ ज़्यादा गया है। ज़्यादा भी गए हैं लेकिन किसी किसी डिवीजन में कम भी कट ऑफ गया है, इस चीज़ को आप लोग समझिएगा, ठीक है। बिहार की बात करूँगा तो बिहार का कट ऑफ जो है वो ज़्यादा गया है दोस्तों, टोटल साठ बच्चों का सिलेक्शन हुआ है, 95% सबसे लोएस्ट कट ऑफ है। गुजरात की बात करेंगे तो गुजरात का कट ऑफ देखिए हमेशा कम जाता है, इस बार भी कम गया है। टोटल 48 बच्चों का नाम आया है और 84% सबसे लोएस्ट कट ऑफ है, समझे, 84% सबसे लोएस्ट कट ऑफ गया है। हरियाणा की मैं बात करूंगा तो मात्र तीन बच्चों का नाम आया है और तीनों के तीनों जो है वो 100% पे तीनों बच्चों का सिलेक्शन हुआ है। हरियाणा, पंजाब ये सब ऐसे स्टेट हैं दोस्तों। उसके अलावा ये जो आंध्र प्रदेश है इसमें हमेशा 100% का ही कट ऑफ जाता है, इस बार भी वही हुआ है। आगे बढ़ते हैं, हिमाचल प्रदेश की अगर मैं बात करूंगा तो सात बच्चों का सिलेक्शन हुआ है, सबसे लोएस्ट कट ऑफ 97% है। जम्मू कश्मीर की बात करेंगे तो 24 बच्चों का सिलेक्शन हुआ है और 95% सबसे लोएस्ट कट ऑफ गया है। वेस्ट बंगाल से काफ़ी सारे बच्चे मुझे वॉच करते हैं। वेस्ट बंगाल की अगर मैं बात करूंगा दोस्तों तो यहाँ से चौदह बच्चों का सिलेक्शन हुआ है और इस सर्कल का भी कट ऑफ काफ़ी हाई गया है, यानी कि ninety four, ninety five, ninety eight, ninety seven इस प्रकार से कट ऑफ गया है वेस्ट बंगाल का। उसके अलावा झारखंड की बात करेंगे दोस्तों तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा बच्चों का सिलेक्शन हुआ है, दो बच्चों का सिलेक्शन झारखंड सर्कल से हुआ है। और सबसे लोएस्ट कट ऑफ की बात करेंगे ना तो 82% पे बच्चों का सिलेक्शन हुआ है। जैसे एससी एसटी कैटेगरी की अगर मैं बात करूंगा ना दोस्तों तो उसका कट ऑफ कम जाता है, लेकिन वहीं पे अगर मैं जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस की बात करूंगा तो उनका कट ऑफ जो है 90% प्लस है। सभी स्टेट में देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन कुछ कुछ स्टेट में ऐसा है। आइए अब आगे बढ़ते हैं। कर्नाटक की अगर मैं बात करूंगा तो दोस्तों 11 बच्चों का सिलेक्शन हुआ है, 96% सबसे लोएस्ट कट ऑफ गया है। महाराष्ट्र से काफ़ी बच्चे मुझे वॉच करते हैं, 127 बच्चों का नाम आया है और जो सबसे लोएस्ट कट ऑफ गया है ना वो 91% गया है। महाराष्ट्र का भी कट ऑफ इस बार जो है 7वीं मेरिट सूची में थोड़ा सा ज़्यादा गया है। ये मान के चलिए कि 91% सबसे लोएस्ट कट ऑफ है, इसके बाद 92, 95, 96, 97 इस प्रकार से कट ऑफ जो है अलग अलग डिवीजन का कैटेगरी वाइज गया है। अब आता है नॉर्थ ईस्ट की बारी दोस्तों, तो नॉर्थ ईस्ट की अगर मैं बात करूंगा ना तो सबसे ज़्यादा बच्चों का सिलेक्शन इसी जो है आ, सर्कल पे हुआ है, 342 बच्चों का सिलेक्शन हुआ है और सबसे कम कट ऑफ भी यहीं पे गया है, अट्ठावन परसेंट में भी बच्चों का सिलेक्शन हुआ है। ये समझ के चलिए आप लोग, अट्ठावन परसेंट, साठ परसेंट, बासठ परसेंट, पैंसठ परसेंट, बहत्तर परसेंट इस प्रकार से बच्चों का सिलेक्शन हुआ है दोस्तों। देखिए आपको अगर इसका रिजल्ट चेकआउट करना है ना तो सिंपली आपको करना क्या है, आप मेरे टेलीग्राम चैनल पर चले जाइएगा, इन सभी अट्ठारह सर्कल का जो रिजल्ट है मैं अपने टेलीग्राम चैनल पे डाल दूंगा, आप सभी लोग देख सकते हो, ठीक है ना। आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर के थ्रू आप अपना रिजल्ट भी चेक कर सकते हो। बाकी पांच सर्कल का रिजल्ट जो इस बार नहीं आया है दोस्तों, उसमें से कौन कौन से राज्य है आपको पता है, मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, तेलंगाना और मिजोरम शामिल है, क्योंकि यहाँ पे विधानसभा चुनाव चल रहे हैं आपको मालूम है। और विधानसभा चुनाव होने के कारण अभी जो है इस सर्कल का, इन पांचों सर्कल का छठवां मेरिट लिस्ट भी जारी नहीं हुआ है, तो सातवीं मेरिट लिस्ट तो बहुत दूर की बात है। शेड्यूल सेकंड की वैकेंसी आई थी तीस हज़ार इकतालीस पोस्ट का, उसका भी थर्ड मेरिट लिस्ट अभी जारी नहीं हुआ है उन पांच सर्कल का। आइए अब आगे बढ़ते हैं, उड़ीसा की बात करेंगे तो यहाँ पे भी कम कट ऑफ गया है, अड़सठ बच्चों का सिलेक्शन हुआ है और 83 परसेंट सबसे लोएस्ट कट ऑफ है, 84, 85, 86, 88 इस प्रकार से बच्चों का सिलेक्शन हुआ है उड़ीसा में। पंजाब की बात करेंगे तो हाई कट ऑफ स्टेट है दोस्तों, पांच बच्चों का सिलेक्शन हुआ है और पांचों बच्चों का सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट पे हुआ है। हरियाणा, पंजाब, आंध्र प्रदेश इन सभी स्टेट का कट ऑफ हमेशा हंड्रेड परसेंट ही जाता है और इस बार भी ऐसा ही हुआ है। तमिलनाडु की बात करेंगे तो 11 बच्चों का सिलेक्शन हुआ है और लोएस्ट कट ऑफ 97 परसेंट है। उत्तराखंड का भी कट ऑफ ज़्यादा गया है दोस्तों, लोएस्ट कट ऑफ 96 परसेंट है और 10 बच्चों का सिलेक्शन मात्र हुआ है। यूपी यानी कि उत्तर प्रदेश की मैं बात करूंगा दोस्तों तो चौरासी बच्चों का नाम आया है इस बार उत्तर प्रदेश सर्कल से और जो लोएस्ट कट ऑफ गया है दोस्तों वो 98 परसेंट गया है। मतलब समझ रहे हैं ना, उत्तर प्रदेश का भी कट ऑफ काफ़ी ज़्यादा गया है, 100 परसेंट, ninety nine percent, ninety eight percent, ninety seven percent इस प्रकार से कट ऑफ उत्तर प्रदेश सर्कल का देखने को मिल रहा है। अब देखिए यहाँ पे काफ़ी सारे बच्चों का ये सवाल होगा कि सर ये बताइए 7वीं मेरिट सूची के बाद क्या 8वीं मेरिट सूची जारी की जाएगी या नहीं जारी की जाएगी। तो दोस्तों मैं यहाँ पे आपको क्लियर कर देना चाहता हूँ, ये जो स्पेशल ड्राइव के अंतर्गत में भर्ती आई थी ना, ये भर्ती आई थी मई में, ठीक है ना, जिसमें कि 12,828 सीटों पे ये भर्ती आई थी, जिसका सिलेक्शन प्रोसेस का अगर लास्ट डेट की मैं बात करूंगा ना तो दोस्तों ये है 30 नवंबर 2023, ठीक है ना। यानी कि 30 नवंबर के बाद किसी प्रकार का कोई भी मेरिट सूची जारी नहीं किया जाएगा। कहने का मतलब यह है दोस्तों कि आज 18 तारीख हो गया है, अब जो है इसका कोई भी किसी प्रकार का मेरिट सूची जारी नहीं किया जाएगा। स्पेशल ड्राइव की इस भर्ती की मैं बात कर रहा हूं। तो कहने का मतलब यह है कि आठवीं लिस्ट जो है अब जारी नहीं किया जाएगा। यहीं पर इसका यानी कि स्पेशल ड्राइव की जो भर्ती आई थी इसके सिलेक्शन प्रोसेस को रोक दिया जाएगा। तो आप में से काफ़ी सारे बच्चे ऐसे होंगे जिनका कि नाम आ गया होगा और जिनका नाम नहीं भी आया होगा ना, तो उनको हताश निराश होने की जरूरत नहीं है यार। देखिए मैं कहता हूं gds केवल एक भर्ती नहीं है, इसके अलावा और भी भर्तियां आती रहती है, जैसे कि चिकित्सा स्वास्थ्य विभाग में भर्ती आती है, उसके अलावा एसबीआई क्लर्क में भर्ती आई हुई है, उसके अलावा काफ़ी सारी वैकेंसीज आती हैं दोस्तों। मेरे चैनल पर आपको नई नई भर्ती के बारे में जानकारी मिल जाएगी, तो उन सभी वैकेंसीज में आप लोग अप्लाई कीजिए, तभी जाकर के कुछ हो पाएगा। केवल एक भर्ती के पीछे पागल रहोगे ना तो कुछ भी नहीं हो पाएगा। कट ऑफ आप लोग देख रहे हो कितना जा रहा है, ठीक है ना। तो इस चीज़ को आप लोग समझिए अच्छी तरीके से। चैनल पे अगर आप सभी लोग पहली बार या फिर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा इसी प्रकार के गवर्नमेंट जॉब के मोर अपडेट के लिए। और आप हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ जाइएगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। इन सभी अट्ठारह सर्कल का पीडीएफ जो है मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर डाल दूंगा, वहां से आप अपना रिजल्ट चेकआउट कर सकते हो। बाकी यही सारा सब कुछ जानकारी देना था इस भर्ती के रिगार्डिंग में। किसी भी प्रकार का कोई भी डाउट हो तो आपके लिए कमेंट सेक्शन खुला है, आप कमेंट कर सकते हो। बाकी फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।